जैसे हौकी में फील्ड गोल स्पेशलिस्ट और पेनल्टी कॉर्णर स्पेशलिस्ट होते हैं फरदीन अल्टिमेट कोको में भी पोल डाइव स्पेशलिस्ट और स्काई डाइव स्पेशलिस्ट होते हैं पहले ये वजीर का टच देखिए अब आपको दिखाएंगे ये वजीर का टच अब राम जी कशब का स्काई डाइव देखिए आप दोडते हैं दोडते हुए अपनी लोवर बॉडी स्ट्रेंथ निकालते हैं और उसके बाद पूरा स्ट्रेच करके विरोधी डिफेंडर को टच करते हैं राम जी कशब को खो मिली बड़ा छोटा सा 20 मीटर का स्प्रिंट था और इसको स्काई डाइव दिया गया है राम जी कशब भी थोड़े हरान हो रहे होंगे कि प्रभू मैं हवा में तो था नहीं लेकिन ये पोल डाइव बिलकुल क्लीन थी मनोज पाटिल ने में आएंगे लेकिन महेश मदू करशिंदे ने बताया कि क्यों आक्शन में सबसे पहले ये पिक किये गए थे क्योंकि डिफेंस जो है वो ना केवल पॉइंट बचाता है बलकि पॉइंट कमाता भी है अल्टिमेट खोखो का फॉर्मेट ही ऐसा है मदन बचे हुए आखरी और मदन की बॉड़ी लेंग्विज देखिए ठाके हुए नहीं लग रही है बहुत फ्रेश लग रही है क्या बात है मदन ये पहला टच हुआ वजीर ने किया था स्काइडाइव विरोधी टीम के तासीन को दूसरे टच पे रिव्यू लिया गया अमित वसंत पाटिल ने ये स्काइडाइव लगाई थी और उन्होंने शिकार बनाया था मजर कलंदर को और उसके बाद राम जी कश्यप को डाइव मिली वो दोड़े डारेक्शन बदली और अपनी बीसनी स्काइडाइव लगा कर राम जी कश्यप ने बताया क्यों वो अल्टीमेट को को के नंबर एक अटाकर हैं विजे बाई विगार ने गुजरा जाइंट्स के खिलाफ कमाल के डिफेंस किया था छे पॉइंट का ड्री वारियोस के लिए जीत का लक्ष 31 पॉइंट दूर है मैच में दो ही मिनट बाकी है और लीड देख लीजिए बहुत विशाल काय है अभी भी 23 पॉइंट से चनाई क्विक गंज आगे हैं यानि दो मिनट में 24 पॉइंट चाहिए यानि आपको 8 डिफेंडर आउट करने हैं स इसी तरहां से बचे रहे राम जी हरीशंडर का शबामित पांठिल बचे विए आखरी तक और जीत हासिल कर ली है चनाई क्विक गंज ने क्या वहतरीन डिफेंस का वहतरीन अटैक और कोट साहब राजस्तान के कोट साहब बहुत ज्यादा परेशान